हेलो दोस्तों, Khan Medical Lecture चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे accident. अगर किसी भी इंसान का accident हो जाता है, अचानक कार टकरा जाती है, बाइक टकरा जाती है, गंभीर चोट लग जाती है, तो उसमें डॉक्टर कैसे इलाज करते हैं, हम आपको Full Treatment बताएंगे। तो अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, आप फार्मासिस्ट हैं या आप कोई सी भी मेडिकल स्टडी कर रहे हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलेगी। दोस्तों आज हम आपको सारी बात बताएंगे कि कौन-कौन सी पट्टी करी जाती है, कौन सा लोशन लगाया जाता है, कौन-कौन सी मेडिसिन खाई जाती है, सारी जानकारी आपको देंगे। तो दोस्तों बने रहें आखिर तक हमारे साथ। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि चोट लग जाने पर सबसे पहले क्या किया जाता है। तो जैसे मान लीजिए दोस्तों किसी के भी हाथ पर, सर पर या घुटने पर चोट लग जाती है तो उस जगह को सबसे पहले क्लीन किया जाता है। किसी भी सेवलॉन या डिटोल दोनों में से किसी भी एक चीज़ से, कॉटन की हेल्प से उस जगह को पहले क्लीन किया जाएगा, साफ़ किया जाएगा। और उसको जब अच्छी तरीके से हम साफ़ कर लेंगे उसके बाद उस पर जो है हम देखेंगे अगर चोट गहरी है, बड़ा कट लगा हुआ है, तो वहाँ पर हम स्टिचिंग कर देंगे, मतलब टाँके भर देंगे। और अगर चोट कम है, हल्की मुल्की खरोचें वगैरह आ गई हैं, तो वहाँ पर जो है हम पट्टी कर सकते हैं। जैसे घुटने पर अगर लग गई तो वहाँ पर हम पट्टी कर देंगे, और हाथ पे अगर लग गई तो वहाँ पर हम पट्टी कर देंगे। लेकिन हम पट्टी जो करेंगे वो या तो बीटाडीन लोशन से करेंगे, इस तरह का लोशन आता है, या फिर सिप्लाडीन ट्यूब से करेंगे जिसके अंदर पोविडोन आयोडीन होता है। इन दोनों में से किसी से हम पट्टी कर देंगे। और उसके बाद हम मेडिसिन देंगे खाने के लिए, जो कि सबसे पहले हम टैबलेट देंगे ज़ीरोडोल एस पी टैबलेट। आप देख सकते हैं ज़ीरोडोल एस पी टैबलेट, इसके अंदर एसिक्लोफेनेक, पैरासीटामोल और सेराशियोपेप्टिडेज होता है। दोस्तों ये जो होती है ये काम करती है फीवर में। जैसे मान लीजिए किसी के अगर accident हो गया है और उसे बुखार भी आ गया सदमे की वजह से, किसी वजह से, तो उस बुखार में भी काम करेगी। और दूसरा इसका काम होता है पेन, जो दर्द होगा accident में की जगह पे उस दर्द को आराम देगी, और स्वेलिंग जहाँ सूजन आ गई होगी उस सूजन को भी कम करेगी। तो इसके ये तीन काम होते हैं। और इसकी जो डोज होती है वो जो होती है एडल्ट, अगर किसी को एडल्ट है मतलब जवान इंसान है, अट्ठारह साल से ऊपर है, तो उसे एक टेबलेट बीडी, मतलब एक टेबलेट दिन में दो बार, बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार। और अगर कोई बच्चा है, चिल्ड्रन है, तो उसे हाफ टेबलेट बीडी, मतलब आधी टेबलेट दिन में दो बार, आधी सुबह और आधी शाम, इस तरह से देते हैं। फिर इसके साथ में एक टेबलेट और लगाई जाएगी जो कि एंटीबायोटिक टेबलेट है, जिसका नाम है मोक्सीकाइंड सी वी छः सौ पच्चीस एम जी में। काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टेबलेट है, आप शायद जानते भी होंगे इस टेबलेट के बारे में। इसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लैवुलैनेट होता है, बहुत अच्छी एंटीबायोटिक होती है। इसका काम होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जैसी कहीं पर चोट लग जाने की वजह से बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है तो उसे ठीक करने का ये काम करती है। और हील वॉन्ड, हील वॉन्ड का मतलब ज़ख़म भरना, जो ज़ख़म हो गया, गहरा ज़ख़म हो गया, घाव हो गया, उसको भी भरेगी ये, तो ये भी साथ में लगाई जाएगी। और इसकी डोज की अगर हम बात करें तो एडल्ट मतलब जवान इंसान को एक टेबलेट बीडी, मतलब एक टेबलेट दिन में दो बार, ध्यान में रखिएगा बीडी का मतलब होता है दिन में दो बार। और चिल्ड्रन बच्चे को, को बच्चे को हाफ टेबलेट दिन में दो बार, मतलब आधी सुबह आधी शाम। फिर इसके साथ में हम एक टेबलेट और जोड़ेंगे जो कि एक स्टेरॉइडल मेडिसिन है, मतलब एक स्टेरॉइड है जो कि वाइसलोन फाइव एम जी के नाम से आती है मार्केट में। इसके अंदर पेडिसोलोन होता है और ये एक स्टेरॉइड है जिसका काम ये होता है ईचिंग, मतलब अगर खुजली होगी, ज़ख़म में खुजली होती है तो उसमें दी जाती है, या फिर सूजन, सूजन उतारने में भी ये काम करती है। तो ये इसके दो काम होते हैं। और इसकी डोज की अगर हम बात करें तो एडल्ट मतलब जवान इंसान को एक tablet T D S, T D S का मतलब होता है दिन में तीन बार। जैसे हमने आपको बताया कि बी डी का मतलब दिन में दो बार होता है और टी डी एस का मतलब होता है दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम एक एक टेबलेट हम देंगे। और अगर बच्चा है तो उसे हम हाफ टेबलेट टी डी एस, आधी टेबलेट सुबह दोपहर शाम, मतलब आधी गोली सुबह आधी शाम और आधी आधी दोपहर, मतलब इस तरीके से देंगे। और साथ में हमें एक मेडिसिन और चलानी है जो कि पेंटो डी कैप्सूल आता है, जिसके अंदर पेंटाप्राजोल और डोमपेरिडोन होता है और इसका काम होता है वोमिटिंग, उल्टी आना। जैसे मान लीजिए अगर किसी के सर में चोट लग गई, उसकी वजह से उल्टियाँ आ रही हैं उसे, तो उल्टी को रोकने का ये काम करेगा। और साथ में एसिडिटी मतलब गैस, गैस भी बनने लगती है। कुछ मेडिसिन ऐसी है खा उन्हें खाने के बाद जो है गैस बनने लगती है, तो एसिडिटी को दूर करने के लिए ये टैबलेट दी जाएगी, मतलब ये कैप्सूल दिया जाएगा। और ये जो है एडल्ट को दिया जाता है, बच्चों को ये नहीं दिया जाता क्योंकि इसकी हाफ डोज नहीं हो सकती, ये कैप्सूल है। तो एडल्ट को दिया जाता है एक capsule S O S. S O S का मतलब होता है ज़रूरत पड़ने पे, आप ध्यान में रखिए, एस ओ एस का मतलब होता है ज़रूरत पड़ने पर। तो ये कैप्सूल जब ज़रूरत पड़ेगी, उल्टी सी आ गई, जी मचलागा, तब दिया जाएगा। और लास्ट में उस सारी मेडिसिन पट्टी करने के बाद उसको इंजेक्शन लगाया जाएगा टेटनिस का, क्योंकि टेटनिस होने का ख़तरा होता है, कोई लोहा लग गया या कुछ गंदी मिट्टी वगैरह लग जाती है ज़ख्म पे तो टेटनिस हो जाता है, इसलिए टेटनिस का एम्पुल आता है, ये इंजेक्शन लगाया जाएगा उसे आयम। और साथ में दर्द को कम करने के लिए अगर दर्द ज़्यादा हो रहा है तो एक पेन किलर इंजेक्शन आता है डायनापार के नाम से, ये भी पेशेंट को लगाया जाएगा। और एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन हम साथ में लगा सकते हैं इन मेडिसिन के टैबलेटों के, जो कि मोनोसेफ आता है, काफ़ी पॉपुलर है, इसके अंदर सेफ्ट्रियाक्सोन होता है। ये एंटीबायोटिक ज़ख्म को सुखाने में, ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है, तो ये भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी मेडिसिन चलाई जाती है accident के केस में। हमने आपको बहुत अच्छी तरीके से समझा दी है। अगर आपको हमारी दी गई वीडियो से काफ़ी थोड़ी बहुत भी नॉलेज मिली हो तो इस वीडियो को आप लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपको कोई भी पूछना हो, किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनानी बनवानी हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.